Hello Guys, आप लोगों का फिर स्वागत है Rajnish Sketch Art चैनल पे। तो गाइस इस वीडियो में लेके आ चुका हूँ यार Jasprit Bumrah का Outline tutorial वीडियो, क्योंकि गाइस आप लोगों ने बहुत ही ज़्यादा बहुत, मतलब बहुत ही ज़्यादा कमेंट किया था कि Jasprit Bumrah के ऊपर tutorial लेके आओ। तो ठीक है, इस वीडियो में मैं लेके आ चुका हूँ गाइस, और इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। और जो भी नए व्यूअर्स फर्स्ट टाइम आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, इससे आने वाला वीडियो आप लोगों को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो गाइस देख सकते हो ये वाला रेफरेंस फोटो है, और ये वाला रेफरेंस फोटो आप लोगों को कहीं नहीं मिलेगा। बहुत ही ज़्यादा मैंने ढूंढा, बहुत ही ज़्यादा ढूंढा, तब जाके ऐसा एक सीधा सा और सिंपल सा आप लोगों के लिए मैं ऐसा रेफरेंस फोटो मिला है बहुत ज़्यादा ढूंढने के बाद। तो इस रेफरेंस फोटो का लिंक यार अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ से आप लोग डाउनलोड ईजिली कर सकते हो। तो गाइस देख सकते हो, मैं सबसे पहले मैं ड्रॉ कर लेता हूँ ग्रिड को, फिर मैं बताऊंगा कि कितना कितना सेंटीमीटर का एक एक ग्रिड ड्रॉ किया हूँ। तो गाइज इसी तरह करके आप लोग मेरे साथ ही ड्रॉ करना, मैं पहले ही बता देता हूँ कि आप लोग मेरे साथ ही ड्रॉ करो। जो जो जिन्होंने आप लोगों ने बोला था कि Jasprit Bumrah का tutorial आओ, मैं भी बनाना चाहता हूँ, ठीक है, तो देख सकते हो मैं लेके आ चुका हूँ। तो आप लोग मेरे साथ ही ड्रॉ करना, इससे आप लोग का जो आर्ट वर्क है वो बहुत ही ज़्यादा इंप्रूवमेंट होगा, ठीक है। तो गाइज इजीली आप लोग इस तरह करके पहले ग्रिड में ड्रॉ कर देता हूँ, फिर बताऊंगा कि कितना सेंटीमीटर का कितना बॉक्सेस मैंने ड्रॉ किया है। तो ये सारा बात मैं अभी क्लियर कर देता हूँ। तो देख सकते हो इस तरह का मैंने ग्रिड जो था मैं ड्रॉ कर लिया हूँ, और मेरे जस्ट बगल में देख सकते हो मोबाइल में जैसा ग्रिड था सेम टू सेम वैसा ग्रिड मैंने यहाँ ड्रॉ कर लिया है। तो ऊपर जो है जो है टेन बॉक्स है ट्वेंटी टू टू सेंटीमीटर का, नीचे फोर्टीन बॉक्स है टू सेंटीमीटर का। फिर से बता देता हूँ, ten box two centimetre, fourteen box two centimetre. तो इस तरह करके आप लोग A4 Size में आप लोग इसी तरह करके ग्रिड को ड्रॉ कर लेना बहुत ही ईजी वे में। और देख सकते हो गाइज ये जो रेफरेंस फोटो है, तो इसमें अब सबसे पहले मैं आईज किस बॉक्स में है तो वो गिन लेता हूँ, ठीक है। तो इस तरह करके आप लोग भी मेजर कर लेना कि किस बॉक्स में आईज है। तो इधर से one two three four four है, इधर से one two three four five six, six box में जो आईज ड्रॉ होगा। तो मैं अब सीट पे भी वही कर लेता हूँ, four one two three four five six. तो यहाँ पे मैं मार्क कर लेता हूँ गाइज, यहाँ पे भी जो है आईज ड्रॉ होगा। तो इस बात का अच्छे से ख्याल रखना, आप लोग भी इसी तरह सेम टू सेम अपने सीट के ऊपर कर लेना, इससे आप लोगों को ऑब्जर्व करने में आसानी होगा। तो गाइस देख सकते हो जो आई है और जो बॉक्स है हमारा टू सेंटीमीटर का है सीट पे, तो सेम टू सेम वही सेंटीमीटर पे हमें जो मोबाइल पे है उसे नाप लेना है, ठीक है। स्केल के मदद से मैं नाप लिया टू सेंटीमीटर, जस्ट सीट के बगल में रखना आप लोगों को, इस तरह और भी ज़्यादा आसानी होगा आप लोगों को, ठीक है। तो देख सकते हो मैं ड्रॉ करना स्टार्ट कर दिया Outline को। तो इस तरह करके आप लोग अच्छे से ऑब्जर्व करना कि हर एक बॉक्स में कैसा कैसा ड्रॉ हुआ है, उसी तरह आप लोग को ईजिली आप लोग को ड्रॉ कर, करना है। तो देख सकते हो यार कैसे मैं ड्रॉ कर रहा हूँ। और ये सारा जितना रेफरेंस फोटो आप लोग को ग्रिड के ऊपर जो ग्रिड बना हुआ है, ठीक है, फोटो के ऊपर ग्रिड बना हुआ है, वो ये सब आप लोगों को फोटो मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा लिंक, वहां से आप लोग डाउनलोड कर लेना।
तो फाइनली देख सकते हो गाइज मैंने जो आइज़ है ड्रॉ करना स्टार्ट कर दिया है और देख सकते हो कितना इजीली मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा। जस्ट आप लोग को भी मोबाइल जस्ट बगल में रखना है अपने सीट के और अच्छे से ऑब्जर्व करके ड्रॉ करना है। मैं तो झुक नहीं पाता, ठीक है। आ, जब भी आउटलाइन को ड्रॉ करो तो पूरा थोड़ा झुक जाओ और अच्छे से ऑब्जर्व करके ड्रॉ करो। बट मैं उतना झुकता नहीं हूँ क्योंकि यार झुकूंगा तो जस्ट मेरे माथा के ऊपर कैमरा रहता है, तो झुकूंगा तो कैमरा के बीच में आ जाऊँगा, इसलिए मैं पूरा स्ट्रेट होकर मुझे ड्रॉ करना पड़ता। बट तब भी मैं अभी ड्रॉ करते करते मुझे इतना हो चुका है कि मैं अब स्ट्रेट में ड्रॉ कर सकता हूँ। तो इस तरह करके आप लोग अच्छे से, अगर आप लोग कैमरा यूज नहीं कर रहे हो तो आप लोग ईजिली आराम से एकदम जस्ट थोड़ा झुक के आप लोग ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। तो क्योंकि आउटलाइन यार इंपॉर्टेंट है, आउटलाइन को अच्छे से ऑब्जर्व करके ड्रॉ करना ज़रूरी है, ठीक है। तो इस तरह करके आप लोग इजीली ड्रॉ कर सकते हो। आप लोग देखना कि हर बॉक्स में कैसा कैसा बना हुआ है, कैसा लाइंस गया हुआ है, कैसा, और थोड़ा भी कहीं गलत होता है तो इरेजर का मदद करो, इरेजर का यूज करके उसे इरेज करो, ठीक है। तो इस तरह करके आप लोग इजीली ड्रॉ कर सकते हो। तो गाइस देख सकते हो मैं आईब्रो को भी अच्छे से ड्रॉ कर रहा हूँ और देख रहा हूँ कि आईब्रो किस बॉक्स में है और किस बॉक्स में कैसा लाइन्स वगैरह गया हुआ है आईब्रो का, ठीक है। तो इस तरह करके आप लोग को ईजिली ड्रॉ करना है। और गाइज़ मैं जो बता देता हूँ कि मेरा तबीयत अब पूरा ठीक हो चुका है, मैं बिल्कुल ठीक हो चुका हूँ, जो पहले आप लोगों को पता होगा, जो मुझे पहले से फॉलो कर रहे हो। तो गाइज़ देख सकते हो अब पूरा मैं बिल्कुल हेल्दी हो चुका हूँ। तो अब रेगुलर वीडियोस आएगा, ठीक है। इसलिए वीडियो नहीं आ रहा आ पा रहा था क्योंकि मेरा तबीयत डाउन था। तो अब से रेगुलर वीडियोस आप लोगों को देखने को मिलेगा और कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आप लोग कमेंट करके जरूर मुझसे पूछ लेना गाइज, ठीक है। एक आप लोग को फैमिली के तरह मानता हूँ मैं, और आप लोग का बात, हर बात का मैं सोल्यूशन निकालूंगा। अगर कोई भी क्वेश्चन वगैरह होगा आप लोगों का तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हो। ये तो देख सकते हो गाइज मैं नोज़ को भी अच्छे से ऑब्जर्व करके ड्रॉ कर रहा हूँ और ईजिली ड्रॉ हो जा रहा। और इसी तरह करके आप लोग को हर एक पार्ट को ड्रॉ करना है और आउटलाइन में ही लगने लगेगा कि ये Jasprit Bumrah है, ठीक है। ऐसा ड्रॉ करो कि, और इतना दो दो सेंटीमीटर का सिर्फ बॉक्स है तो इजीली आप लोग ड्रॉ कर सकते हो। आप लोग को एकदम पूरा परफेक्ट आउटलाइन मिलेगा, मैं गारंटी देता हूँ, ठीक है। इस तरह करके अगर आप लोग ड्रॉ करोगे मेरे साथ ही तो देख सकते हो कितना इजीली हो, हो रहा है। और गाइज इसका रिजल्ट की टेंशन मत लेना, ठीक है। रिजल्ट जब शेडिंग करूंगा ना तो बिल्कुल एकदम परफेक्ट लगेगा बुमराह। और आप लोग भी एकदम सेम टू सेम वेट करना, ठीक है। पहले ही आप लोग स्टार्ट मत कर देना गाइज। अगर आप लोग मेरे साथ ही ड्रॉ करते हो तो मेरा हर एक पार्ट का वेट करना, तब मैं शेडिंग में भी बताता हूँ कि कैसे कैसे आप लोग शेडिंग कर सकते हो, उसका भी ट्यूटोरियल लाऊंगा। तो इस तरह करके सिर्फ वेट करना, ठीक है। ज़्यादा देर वेट करने का नहीं दूंगा आप लोगों को, ठीक है। इसलिए मैं जल्दी जल्दी लेके ही आऊँगा ट्यूटोरियल। तो देख सकते हो गाइज इजली लिप्स को भी मैं ड्रॉ कर रहा हूँ और अच्छे से देख रहा हूँ कि किस बॉक्स में कैसा लाइंस वगैरह गया हुआ है। तो इसलिए आप लोग इसी तरह ड्रॉ करना।
कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाला। और ये जो मोच वगैरह है इसे भी अच्छे से देखो कि किस बॉक्स में किस लाइंस में कैसा कैसे करके जो लाइंस वगैरह है गया हुआ है। और ये मोच वगैरह को भी अच्छे से मैं दूंगा, ठीक है, सेटिंग करने वक्त। और गाइस देख सकते हो मैं तीत को ड्रॉ कर रहा हूँ, तीत को भी अच्छे से ऑब्जर्व करके जैसा तीत जो बना हुआ है आउटलाइन में तो उसी तरह करके आप लोग आउटलाइन को बनाना होगा, तो अच्छे से ऑब्जर्व करना होगा और इजीली ड्रॉ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा मुझे भी, तो आप लोग को भी नहीं आएगा। आप लोग जिस तरह करें, जिस तरह मैं ड्रॉ कर रहा हूँ। तो आप गाइस देख सकते हो जो आउट आउटलाइन है उसका जो आउटर पार्ट है, मैं अब फेस का, तो उसे मैं ड्रॉ कर रहा हूँ। अब मैं इसे ड्रॉ करूँगा तो थोड़ा लगने लगेगा कि Jasprit Bumrah, जब बिल्कुल ड्रॉ कर दूंगा तो पूरा लगने लगेगा। तो आप लोग इस तरह करके देखना, ठीक है। और जो भी बाकी रहेगा वो शेडिंग में तो पूरा उभर के, उसका कि शेडिंग जान होता है, मैं पहले भी बोलता आया हूँ, शेडिंग पूरा जान होता है। कोई भी पोर्ट्रेट आप लोग ड्रॉ करोगे तो शेडिंग के बिना बिल्कुल अधूरा है। तो आप लोग को शेडिंग में बताऊंगा कि किस तरह से शेडिंग ड्रॉ करना है, शेडिंग आप लोग शेड करना है, तो इस तरह करके शेडिंग का भी एक पार्ट ट्यूटोरियल जो है वो आ जाएगा Jasprit Bumrah का जल्दी, बिल्कुल जल्दी। तो आप लोग उसका टेंशन मत लेना, आप लोग इजीली पहले आउटलाइन ड्रॉ करो, जिस तरह से मैं ड्रॉ किया हूँ सेम टू सेम आप लोग इसी तरह अच्छे से टाइम दे के ड्रॉ करो। और इजीली आप, और ज़्यादा टाइम नहीं लगता गाइस, ये मत सोचना कि बहुत ज़्यादा टाइम लगता है इसमें, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। मुझे सिर्फ टेन से फिफ्टीन मिनट लगा था पूरा ड्रॉ करने में। तो इस तरह करके आप लोग इजीली ड्रॉ करना ईयर वगैरह उसको। जो थोड़ा बहुत टाइम लगा था वो ग्रिड बनाने में लगा था, तो ग्रिड बनाने में थोड़ा ग्रिड आप लोग को सही बनाना होगा, जो बॉक्सेस वगैरह है इसे आप लोग अच्छे से बनाना होगा। फिर बाकी बात जो आउटलाइन है उसमें टाइम नहीं लगता, तो ग्रिड बनाने में थोड़ा टाइम लगता है, अच्छे से आप लोग को नाप के स्केल का यूज करके आप लोग को ड्रॉ करना होगा। तो इस तरह करके आप लोग इजीली ड्रॉ कर सकते हो। तो अब मैं देख सकते हो हेयर को भी ड्रॉ कर रहा हूँ, और हेयर का सिर्फ देख रहा हूँ लाइन किस कैसा कैसा गया हुआ है, जो आउटर लाइन है मैं उसे हर एक बॉक्स में देख रहा हूँ कि कैसा कैसा गया हुआ है। तो हर एक बॉक्स में मैं वैसा वैसा ही चला रहा हूँ जैसा जैसा जो हेयर का लाइन गया हुआ है। तो इस तरह करके आप लोग को ड्रॉ करना है। तो देख सकते हो बहुत ही ईजी वे में ड्रॉ कर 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 रहा हूँ। और गाइज अभी तक जो देख रहे हो बंदे, ठीक है, तो उनको दिल से बहुत ज़्यादा मतलब थैंक यू यार, आप लोग इतना सपोर्ट करते हो, इतना मेरे वीडियोस को देखते हो तो बहुत ही अच्छा लगता है और सीखते हो। सबसे मेन बात कि आप लोग मेरे वीडियो से कुछ सीखते हो, वही थोड़ा जितना भी सीखते हो यार बहुत है मेरे लिए, बहुत ज़्यादा है मेरे लिए। आप लोग को पूरा दिल से बोलता हूँ यार, मतलब आप लोग को अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगता है मेरा वीडियो बहुत है। और आप लोग जितने मेरे मतलब सब्सक्राइबर हो, ठीक है, जितने भी हो अभी आ, सबको मैं एक फैमिली मानता हूँ और आप लोग का हर एक बात को अच्छे से मैं मानता हूँ, ठीक है। आप लोग जो बोलते हो, आप लोग को जो भी ट्यूटोरियल चाहिए होगा आप लोग कमेंट कर सकते हो। तो गाइस देख सकते हो ये फाइनली पूरा कंप्लीट हो चुका है आउटलाइन। आई होप ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक ठोक दो और मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और एक छोटे से यूट्यूब फैमिली के मेंबर जरूर बन जाना गाइस। तो आप लोग इसका वीडियो शेडिंग ट्यूटोरियल वीडियो जल्दी आएगा, तो मिलता हूँ आप लोगों से अगले और एक इंटरेस्टिंग वीडियो में। अभी के लिए बाय एंड टेक केयर।